दोस्तों, स्वागत है आप सभी का YT Education में। बिहार दरोगा प्रारंभिक परीक्षा की तैयारी करने वाले उन सभी अभ्यर्थियों के लिए अपने एप्लीकेशन पे हम लोगों ने 1500 प्रश्नों का, ये 15 सेट है टोटल, हर सेट में 100 क्वेश्चन है, एक सीरीज तैयार करके आप लोगों तक दिया गया है। इस सीरीज को आप लोग ले सकते हैं हमारे YT Education के एप्लीकेशन से डाउनलोड करके। जी हाँ दोस्तों, एप्लीकेशन आप लोगों को प्ले स्टोर पर मिल जाएगा, वहाँ से जाके आप इसको भी परचेज कर सकते हैं। विथ एक्सप्लेनेशन ये सारे क्वेश्चन are दिए गए हैं YT Education की तरफ से। YT Education का सीरीज जो शाम को 8 बजे चल रहा था वो सीरीज लगातार आपको चलेगा। अभी थोड़ा सा तबीयत ठीक नहीं है इसलिए उन सभी वीडियोस को स्टूडियो में नहीं बना पा रहा हूँ मैं जाके क्लासरूम में, तो ये मोबाइल से रिकॉर्ड करके एक नया सीरीज, चूँकि ये बुक आ चुका है मार्केट में, इसलिए ये बुक का जो अपडेट है वो हम आप तक पहुँचा रहे हैं दोस्तों। और ये वो बुक है दोस्तों जो कि आप लोगों तक ये पहुँचाया जा रहा है। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ प्लेटफॉर्म के वॉल्यूम 4 को लेकर, जिसका सीरीज अभी आज एक मैं आप तक पहुंचाऊंगा। और इस सीरीज के जितने भी प्रश्न हैं टोटल 100 क्वेश्चन का है, तो इस वीडियो में आप भी इसको प्रैक्टिस तौर पे लगा सकते हैं। इसका पीडीएफ मैं आपको टेलीग्राम पे शेयर कर दूंगा, तो आप लोग जल्दी से YT Education का टेलीग्राम भी ज्वाइन जरूर कर लीजिएगा। चलिए दोस्तों, शुरुआत करते हैं आज के पहले प्रश्न से। और इस सेट को लगाने के बाद आप लोगों को पता भी चल जाएगा कि किस तरह का जो है लेवल का क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है। वैसे तो हमने वॉल्यूम 1, 2 और 3 तीनों सीरीज आपको करवाए हुए हैं अपने चैनल के माध्यम से, आप जाके पुराना वीडियो भी चेक कर सकते हैं। शुरुआत करते हैं पहले प्रश्न से। देखिए, पहला क्वेश्चन यहाँ पे कहता है कि गोविंद चंद्र गढ़वाल की रानी कुमार देवी ने धर्मचक्र जिन बिहार, जिनको कि बिहार कहा गया, यह कहाँ बनवाई थी? क्वेश्चन है, यहाँ पे ऑप्शन है बोध गया, राजगीर, कुशीनगर या सारनाथ। तो आपका उत्तर होना चाहिए यहाँ पे सारनाथ में बनवाया गया था। नोट कर लीजिएगा, धर्मचक्र जैन बिहार मंदिर कुमार देवी का निजी मंदिर हुआ करता था दोस्तों। और गोविंद चंद्र जो है ये गढ़वाल वंश के महानतम शासक भी थे। सवाल नंबर चलते हैं 2 की तरफ, आंसर करेंगे। निम्नलिखित में से किस संस्थान की यात्रा बुद्ध ने की नहीं की थी? तो आंसर कर लीजिएगा, इनमें से नहीं बोला गया है। आंसर कर लीजिएगा दोस्तों, उज्जैनी की यात्रा नहीं किए थे। याद रखेंगे, उज्जैनी यानी कि इसको उज्जैन भी कहा गया है और भारत के मध्य प्रदेश के एक क्षेत्र है, एक छोटा सा शहर है जो कि शिप्रा नदी के किनारे बसा हुआ है दोस्तों। यहाँ पे भगवान शिव का 12 ज्योतिर्लिंगों में से एक महाकाल का ज्योतिर्लिंग यहाँ पे स्थित भी है, ये आप नोट कर सकते हैं। सवाल नंबर 3 पे चलते हैं दोस्तों, यहाँ से आंसर कर लीजिएगा। वैदिक नदी कुंभा का स्थान निर्धारित होना चाहिए, तो इन चार जगहों में से कहाँ निर्धारित है, आंसर करेंगे। तो ये वैदिक नदी है दोस्तों, यहाँ पे याद रखेंगे कुंभा का स्थान अफगानिस्तान में निर्धारित होना चाहिए, याद रखेंगे। आंसर ए हो जाएगा, is the correct answer. Kumbha दोस्तों आपको बता दें कि ये ऋग्वैदिक कालीन की नदी है जिसका आधुनिक नाम काबुल है। याद रखेंगे, काबुल के नाम से ही, काबुल नदी के नाम से ही अफगानिस्तान की राजधानी का नाम भी पड़ा है। सवाल नंबर चलते हैं 4 की तरफ, आंसर करेंगे। किस शिलालेख में अशोक बौद्ध धर्म और धम्म और संघ के प्रति विश्वास प्रकट करता है?
बिल्कुल आंसर कर लेंगे मित्रों यहाँ पे। जी हाँ, it's a D, Bhabru लघु शिलालेख is the correct answer. Note कर सकते हैं, भाब्रू शिलालेख जो है ये पाली, जी हाँ नोट कर सकते हैं, पाली भाषा में लिखी हुई है और यह शिलालेख सम्राट अशोक के बौद्ध धर्म को स्वीकार कर लेने की पुष्टि भी करता है। आंसर डी कर लेंगे। सवाल नंबर पाँच पे चलते हैं मित्रों, आंसर कर लीजिएगा। वह शासक जिसने कि साहित्य और कला के क्षेत्र में सर्वाधिक योगदान दिया है। बिल्कुल आंसर कर लेंगे दोस्तों, it's a D, ये है Parmar Bhoj is the correct answer. Note कर सकते हैं यहाँ से, D is the right answer. Raja Bhoj Parmar जो कि पावर वंश का है ना, पवार वंश का एक नए राजा थे, ठीक है, याद रखेंगे। मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल और भोपाल के राजा राजा भोज को बसाया हुआ है, तो ये भी आप ध्यान रखेंगे। सवाल नंबर चलते हैं छः पे। निम्नलिखित में से कौन चोलों के सिक्कों का उत्कीर्ण नहीं है? अब नहीं बोल दिया गया है तो आंसर सोच समझ के यहाँ पे कीजिएगा आप लोग, ठीक है। नहीं बोला गया है तो आंसर सोच समझ के कीजिएगा। जी हाँ, निम्नलिखित में से कौन चोलों का सिक्कों का सिक्कों पर उत-, उत्कीर्ण नहीं है? तो याद रखेंगे डी, हाथी का उत्कीर्ण आपको देखने को नहीं मिलता है। चोल शासक ने यहाँ पे मुख्यतः सोने चांदी के सिक्के भी चलवाए थे। सवाल नंबर चलते हैं सात पे दोस्तों, आंसर कर लीजिएगा। सुप्रसिद्ध कृति तबकात अकबरी, हम्म, जी हाँ दोस्तों, मुगल बादशाह अकबर के काल का, जी हाँ क्या था ये? तो बिल्कुल आंसर कर लीजिएगा, ख्वाजा निज़ामुद्दीन अहमद का ये रचना था। किसका रचना था? तो ख्वाज, ख्वाजा निज़ामुद्दीन अहमद का, याद रखेंगे दोस्तों। और ये एक इतिहास ग्रंथ बना था, ठीक है। मुगल जो दरबारी था और जो इतिहासकार था निज़ामुद्दीन अहमद, इन्होंने इस ग्रंथ को फारसी में लिखा था, याद रखेंगे। इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन, याद पूछ सकता है एग्जाम में, ठीक है। और ये उनचालीस वर्षों का इतिहास लिखा गया था इसमें, पंद्रह सौ उनचालीस से लेकर चौरानवे तक का इतिहास है इसमें। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर आठ पे। दक्षिण में बहमनी राज्य का संस्थापक कौन था? बिल्कुल याद रखेंगे दोस्तों, यहाँ पे B is the correct answer, जो कि हसन गंगू था, याद रखेंगे। सवाल नंबर नाइन पे चलते हैं। सिराजुद्दौला लॉर्ड क्लाइव से किस युद्ध में पराजित हुआ? बिल्कुल याद रखिएगा दोस्तों, आंसर ए कर लीजिएगा, प्लासी के युद्ध में। प्लासी का युद्ध कब हुआ था, क्वेश्चन पूछ सकता है, तो सत्रह सौ सत्तावन में हुआ था, याद रखेंगे। तेईस जून को हुआ था, ये भी याद रखेंगे। अंग्रेजों के सेनापति रॉबर्ट क्लाइव और बंगाल के नवाब सिराजुद्दौला के बीच में ये युद्ध हुआ था। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर दस पे, आंसर कर लीजिएगा। कुछ क्वेश्चन करंट के भी हैं तो फटाफट हम लोग यहाँ पे देखेंगे, क्योंकि इसका हम लोग क्वेश्चन करा चुके हैं आप लोगों को। करंट अफेयर वाले जितने भी क्वेश्चन हैं हम आपको यहाँ से देखेंगे कि आपको या तो क्यूज में करवाया गया है या तो यहाँ से अपडेटेड है। तो आईसीसी टी ट्वेंटी क्रिकेट विश्व कप 2021 का खिताब किसने जीता है? तो याद रखिएगा दोस्तों, ऑस्ट्रेलिया ने जीत लिया है, याद। और ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और बहुत ही लेटेस्ट करंट क्वेश्चन है ये। सवाल नंबर ग्यारह पर चलते हैं। समलैंगिक विवाह को मान्यता देने वाला अंतिम पश्चिमी यूरोपीय देश कौन बना?
तो आंसर कर लीजिएगा दोस्तों, ये जर्मनी है। D is the correct answer. सवाल नंबर बारह पे चलते हैं। भारत के किस किसान ने सदाबहार नामक आम की नई किस्म को विकसित किया है? तो बिल्कुल आंसर कर लीजिएगा दोस्तों क्वेश्चन नंबर बारह का यहाँ पर it's a D is the right answer, note कर लीजिएगा। अच्छा, एक क्वेश्चन यहाँ पे थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा, समलैंगिक विवाह को मान्यता देने वाला अंतिम पश्चिमी यूरोपीय देश कौन बना है? तो स्विट्जरलैंड है, जर्मनी नहीं है। ठीक है, माफ करेंगे यहाँ पे, है ना, it's a C is the right answer. सवाल नंबर चलते हैं तेरह पे, आंसर कर लीजिएगा। किस राज्य की जुडिमा राइस वाइन को जीआई टैग प्रदान किया गया है? ये क्वेश्चन आपको कराया जा चुका है, स्पीडी का क्वेश्चन है, इसको अगर आप लोगों ने किया होगा तो ज़रूर आंसर सही करेंगे। और यह मैंने आपको टेस्ट पोर्टल में करवाया भी है और इसके बारे में बताया भी है, और साथ ही साथ टेलीग्राम पे इसका क्यूज में भी दिया है क्वेश्चन। आंसर कर लीजिएगा, it's a C is the right answer, Assam की है ये राइस वाइन, ठीक है, याद रखेंगे। सवाल नंबर चौदह पे चलते हैं। टी ट्वेंटी क्रिकेट में दस हज़ार रन बनाने वाले पहले भारतीय खिलाड़ी कौन बन गए हैं? आंसर कर लीजिएगा, डी विराट कोहली हैं, जो कि भारतीय टीम के कप्तान भी हैं। सवाल नंबर पंद्रह पे चलते हैं मित्रों, निम्नलिखित में से किस तिथि को मुस्लिम लीग ने सीधी कार्रवाई दिवस हेतु सुनिश्चित किया है? ये क्वेश्चन अभी हाल ही के दिनों में आपको करवाया था मैंने, सन 1946 में। ठीक है, जितने क्वेश्चन आप लोगों को मैंने अपने चैनल पे करवाए हैं, अगर आप लोगों ने पढ़ाई किया है तो इस सारे सेट का क्वेश्चन आप लोग बिल्कुल आसानी से कर लेंगे। ठीक है, ये सारे क्वेश्चन मैंने बुक को पूरा रीड भी किया है, तो ये सारे क्वेश्चन आपको करवाए जा चुके हैं। ठीक है, फिर भी आप लोग प्रैक्टिस के तौर पे इसको जरूर लगाइएगा। इस सेट का पीडीएफ मैं आप लोग को चैनल पे दे दूंगा। ठीक है, पंद्रह का उत्तर कर लीजिएगा, सोलह अगस्त सन उन्नीस सौ छियालीस is the right answer. Muslim League ने सीधी कार्रवाई दिवस मनाया है और उस समय बंगाल के मुस्लिम लीग सरकार थी और बंगाल के मुख्यमंत्री सुहरावर्दी थे उस समय, याद रखेंगे। सवाल नंबर सोलह, सवाल नंबर सोलह कहता है कि निम्नलिखित घटनाओं का सही कालानुक्रम क्या है? तो बिल्कुल कालानुक्रम जो है इसका, जी हाँ, आप भी नोट कर सकते हैं। पहला, साइमन कमीशन का गठन हुआ सन उन्नीस सौ सैंतालीस में, याद रखेंगे दोस्तों, nineteen forty seven, sorry nineteen twenty seven, ठीक है, साइमन कमीशन आठ नवंबर, डेट याद रखिएगा, है ना, आठ नवंबर डेट याद रखिएगा। गांधी इरविन समझौता उसके बाद हुआ था पाँच मार्च उन्नीस सौ इकतीस को, गांधी इरविन समझौता पाँच मार्च उन्नीस सौ इकतीस, ये डेट भी आप लोग याद रखिएगा। ठीक है, क्रिप्स मिशन फिर उसके बाद हुआ सन उन्नीस सौ बयालीस, जी हाँ, मार्च में, ठीक है, मार्च उन्नीस सौ बयालीस में, तो उन्नीस सौ बयालीस में हुआ, उसके बाद हुआ था। और देश का विभाजन तो आप लोगों को पता है कि उन्नीस सौ सैंतालीस में हुआ, जिसमें कि पाकिस्तान का साम्राज्य भी बना। तो आंसर क्या कर लेंगे, तीन दो एक चार, तीन दो एक चार जो है आपका उत्तर डी हो जाएगा, यहाँ पे नोट कर लीजिएगा। सवाल नंबर सत्रह पे चलते हैं मित्रों, निम्नलिखित आंदोलन के सही कालक्रम क्या है?
तो फिर से एक बार यह क्रम याद रखिएगा। सबसे पहले खिलाफत आंदोलन हुआ दोस्तों सन 1919 से लेकर 1922 तक। तो ये दो ऑप्शन पहले होगा, तो आंसर यहाँ पे हम करेंगे दो का, ठीक। उसके बाद दोस्तों हुआ सहयोग आंदोलन, जी हाँ, असहयोग आंदोलन हुआ 1920 से लेकर 1922 के मध्य में। तो असहयोग आंदोलन तीसरा पॉइंट है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों हुआ सविनय अवज्ञा आंदोलन। सविनय अवज्ञा आंदोलन हुआ, यानी कि एक है यहाँ पे, ये 1930 से 1934 में। लिखिए आप लोग अगर पॉइंट लिखना चाहते हैं तो 1930 से 34 के मध्य हुआ था। फिर हुआ भारत छोड़ो आंदोलन जो कि 1942 से लेकर 1944 तक का हुआ। तो आपको यहाँ पे आंसर हो जाएगा दोस्तों दो तीन एक चार, C is the correct answer, note कर सकते हैं यहाँ से। सवाल नंबर चलते हैं सत्रह पे दोस्तों। सत्रह सौ पैंसठ में इलाहाबाद की संधि किनके मध्य हुई थी? तो बिल्कुल आंसर कर लीजिएगा यहाँ पे दोस्तों, सत्रह सौ पैंसठ में इलाहाबाद की संधि हुई। ये एक पहला नोट कर लीजिएगा क्वेश्चन यहाँ पे। सत, रॉबर्ट क्लाइव ने मुगल सम्राट शाह आलम द्वितीय और अवध के नवाब सिराजुद्दौला के साथ ये इलाहाबाद की संधि और द्वितीय संधि भी की थी दोस्तों। तो शाह आलम और रॉबर्ट क्लाइव और सिराजुद्दौला, आंसर क्या कर लेंगे, D is the correct answer. सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों यहाँ पे उन्नीस पे, आंसर कर लीजिएगा, ठीक है, आंसर कीजिए यहाँ पे। किस मौलवी ने अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में जिहाद यानी कि धर्म युद्ध का नाम होता है की संज्ञा दी थी? अठारह सौ सत्तावन की क्रांति को जिहाद यानी कि एक धर्म युद्ध की संज्ञा दी थी। तो बिल्कुल आंसर कर लीजिएगा, it's a Ahmadullah. Note कर लीजिएगा दोस्तों, आंसर कर लीजिएगा। यह अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय वो घूम घूम कर राजाओं, नवाबों और क्रांतिकारियों का संगठित भी कर रहे थे, ठीक है। अहमदुल्ला नाम था उनका। A is the correct answer. सवाल नंबर बीस पे चलते हैं। करेवा अच्छी तरह से जाने जाते हैं, बिल्कुल आंसर कर लीजिए दोस्तों। करेवा जो है ना वो केसर होता है, ठीक है। केसर क्या होता है, तो केसर की कृषि के लिए अच्छी तरह से जाने जाते हैं करेवा जो वर्ड है, ठीक है, यह ध्यान रखिएगा। तो आंसर यहाँ पे डी कर लेंगे, इज़ द राइट आंसर. और केसर कहाँ होता है, किस स्टेट में सबसे ज़्यादा, तो जम्मू कश्मीर में होता है। जम्मू कश्मीर में पीर पंजाल श्रेणी है जहाँ पे पार्श्वों में 1500 से लेकर 1800 मीटर की ऊंचाई तक ये सारी चीज़ें देखने को मिलती हैं अपने को, ठीक है। कश्मीर घाटी में करेवा निक्षेप भी है और लिग्नाइट पत्थर भी वहाँ पे मिलते हैं, तो ये ध्यान रखिएगा आप लोग। जम्मू कश्मीर की राजधानी श्रीनगर होती है। ओके, सवाल नंबर चलते हैं इक्कीस पे दोस्तों। पृथ्वी की सतह पर मौसम परिवर्तन की उत्तरदायी कारकों की पहचान कीजिए। तो बिल्कुल आंसर कर लेंगे यहाँ पे दोस्तों, ठीक है। आ, मौसम परिवर्तन की बात हो रही है यहाँ पे, उत्तरदायी कारकों का पहचान करने के लिए बोला जा रहा है। तो हम बात करेंगे पृथ्वी का परिक्रमण, एक तो पहला, और दूसरा है यहाँ पे पृथ्वी का अपने धुरी पर झुकाव। ये दो के चलते जो है ना मौसम परिवर्तन के लिए उत्तरदायी माना जाता है। तो दो और तीन इज द राइट आंसर. सवाल नंबर चलते हैं बाईस पे दोस्तों। सागर तल पर वातावरण द्वारा कितना दबाव डाला जाता है?
बिल्कुल ध्यान में रखिएगा दोस्तों, आंसर कर लीजिएगा ए एक हज़ार तेरह दशमलव दो पाँच मिलीबार जो है ये दबाव डाला जाता है। और वायु दाब मापने का इकाई पूछ सकता है एग्जाम में, तो मिलीबार जो है वो इसका एक इकाई है, सबसे छोटी इकाई भी है वायुदाब मापने का। वायुमंडलीय दाब को प्रभावित करने वाला कारणों में से तापमान जो है सर्वाधिक महत्वपूर्ण होता है, इस बात का ध्यान रखेंगे। सवाल नंबर चलते हैं तेईस पे दोस्तों, आंसर कर लीजिएगा। निम्नलिखित में से कौन दक्षिण पश्चिम मानसून की शुरुआत करता है? एग्जैक्टली याद रखेंगे उष्णकटिबंधीय पूर्वी धाराएं। D is the correct answer, note कर सकते हैं। भारत में दक्षिण पश्चिम मानसून की उत्पत्ति का संबंध उष्ण पूर्वी जेट स्ट्रीम से है, ये आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर पे। कौन सा लौह और इस्पात संयंत्र जर्मन सहयोग के स्थापित किया गया है? तो 24 का उत्तर यहाँ पे करेंगे दोस्तों, यहाँ पे एच एस एल राउरकेला जो कि उड़ीसा में है दोस्तों, और ये लौह और इस्पात जर्मनी के सहयोग से इसको स्थापित किया गया है। B is the correct answer, note कर लीजिएगा। जर्मन सहयोग यानी कि जर्मनी के देश का बना हुआ है। द्वितीय पंचवर्षीय योजना के तहत इसको दौरान भारत में विदेशी तकनीक के सहायता से इसको लाया गया था दोस्तों, ये ध्यान रखेंगे 1956 से 66 के बीच में। सवाल नंबर 25 पे चलते हैं मित्रों, कौन से राज्य थोरियम का सबसे बड़ा उत्पादक है? आंसर करने का प्रयास करेंगे मित्रों यहाँ पे, बिल्कुल 25 का उत्तर कर लेंगे ए, केरल जो है ये आपका उत्तर सही होगा। यहाँ पर थोरियम की प्राप्ति जो कि मोनाजाइट बालुका निक्षेप से होता है और इसका निर्माण प्री कैम्ब्रियन काल में किया गया था। भारत के केरल में, आंध्र प्रदेश में, तमिलनाडु में भी इसका मुख्य भंडार देखने को मिलता है, लेकिन सबसे ज़्यादा Kerala is the correct answer. सवाल नंबर 26 दोस्तों, यहाँ पे यूरेनियम आंसर कर लीजिएगा, यहाँ पे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। यह यूरेनियम, यूरिया और सॉरी माफ करेंगे, यूरिया और अमोनिया उत्पादक K R I B H C O जो कि एक सूत्र है, ये संयंत्र आधारित है। यूरिया अमोनिया उत्पादक है दोस्तों, याद रखेंगे यहाँ पे, जो कि संयंत्र गैस ऊर्जा पर ये आधारित है। आंसर क्या कर लेंगे, D is the right answer. अच्छा ये बता दें आपको कि जो कृषक होते हैं भारत की, भारती को यहाँ पे ऑपरेटिव लिमिटेड को भारत की एक सहकारी संस्था है जो कि उर्वरक ये संस्था बनाती है, जो कि मुख्यतः यूरिया होती है। इसकी स्थापना 1980 में की गई थी। इसका मुख्यालय नोएडा में है, गौतम बुद्ध नगर उत्तर प्रदेश में। तो याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट है, भारती कोऑपरेटिव लिमिटेड। ठीक है, सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों 27 पे। क्वेश्चन नंबर 27 का आंसर करेंगे, यह किसका कथन है कि मुझे पदार्थ दो और मैं उसे इससे पूरी दुनिया का निर्माण कर दूंगा?
बिल्कुल आंसर कर लेंगे दोस्तों क्वेश्चन नंबर सत्ताईस का C is the correct answer. Immanuel ने कहा था कि मुझे पदार्थ दो और मैं इसे पूरी दुनिया का निर्माण कर दूंगा। पृथ्वी की उत्पत्ति के बारे में संबंधित ग्रहणों को लेकर ये सिद्धांत अपना दे चुके हैं, ठीक है, तो ये ध्यान में रखेंगे। आंसर यहाँ पे सी कर लेंगे। सवाल नंबर चलते हैं अट्ठाईस पे। खगोलविदों के अनुमान खगोलविदों के अनुमान अनुसार ब्रह्मांड में आकाशगंगाओं की लगभग कुल संख्या क्या है? अट्ठाईस का उत्तर आप ए कर सकते हैं, सौ से लेकर दो सौ अरब is the right answer. A is the correct answer, note कर लीजिएगा। सवाल नंबर उनतीस पे चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा मिलान सही नहीं है? उनतीस का उत्तर कर लीजिएगा दोस्तों यहाँ पे A is the correct answer. Slate को बलुआ पत्थर से यहाँ पे मैच कर दिया गया है। ये मिलान सही नहीं है क्योंकि अवसादी चट्टानों के रूपांतरण से बना हुआ है शैल। और आपको बता दें दोस्तों कि शेल जो है वो स्लेट का मिश्रण हो सकता है, पर स्लेट से बलुआ पत्थर नहीं, ठीक है, याद रखेंगे। बाकी संगमरमर जो है वो चूना पत्थर और संगमरमर जो है आपको चौक और डेलोमाइट से भी बनता है। बलुआ पत्थर जो है दोस्तों ध्यान में रखिएगा ये क्वार्ट्जाइट से बनता है, ठीक है, याद रखेंगे। सवाल नंबर चलते हैं तीस पे दोस्तों। निम्नलिखित ग्रहों में से किस पर सबसे छोटा दिन होता है? बिल्कुल आंसर कर लीजिएगा दोस्तों, बुध ग्रह पर सबसे छोटा दिन होता है। C is the correct answer, note कर लीजिएगा यहाँ से। और सबसे निकटतम ग्रह भी है सूर्य का बुध ग्रह, और बुध के अक्ष का झुकाव जो है सौरमंडल के अन्य किसी ग्रह से सबसे कम है। अट्ठासी दिन में सूर्य की परिक्रमा यह पूरा भी कर लेता है, इसलिए यहाँ पे दिन छोटे हैं। निम्नलिखित में से कौन सा देश भूम भूमिबद्ध यानी कि लैंड लॉक्ड से है घिरा हुआ? तो आंसर कर लीजिए दोस्तों, it's a C, Hungary जो है इनमें से, जो कि लैंड लॉक्ड कंट्री है। और हंगरी जो है यूरोप महाद्वीप का एक देश है जिसकी राजधानी बुडापेस्ट है, ये भी नोट कर लीजिएगा आप लोग। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों बत्तीस पे। उष्णकटिबंधीय चक्रवातों की उत्पत्ति के लिए आदर्श स्थितियां पाई जाती हैं। तो आंसर करेंगे यहाँ पे नीचे कमेंट सेक्शन में आप लोग भी हर सवाल का आंसर दे सकते हैं। और देखिए अभी आप लोग की क्लासेस आठ बजे वाली बंद है, क्लास जो YT Education के क्वेश्चन है वो नहीं आप लोगों तक आ पा रहे हैं और मैं स्टूडियो पे नहीं बैठ पा रहा हूँ क्योंकि ये जो सारी चीज़ें हैं, मेरे पास एक नया बुक आया है प्लेटफॉर्म का ये, तो मैंने सोचा कि ये सारे क्वेश्चन आप लोगों को प्रैक्टिस के तौर पे करा दिया जाए। तो आप लोग भी इससे के क्वेश्चन के आंसर नीचे कमेंट सेक्शन में करते रहेंगे जो भी क्वेश्चन आपको यहाँ पे आता है तो ठीक है। सवाल कहता है मित्रों कि उष्णकटिबंधीय चक्रवातों की उत्पत्ति के लिए आदर्श स्थितियाँ पाई जाती हैं। तो बे उत्तर कर लीजिएगा, उष्णकटिबंधीय महासागरों के पश्चिमी तटों पर। आंसर क्या कर लेंगे, B is the correct answer. सवाल नंबर तैंतीस पे चलते हैं। निम्नलिखित पारिस्थितिकी तंत्रों में से सबसे ज़्यादा प्राथमिक उत्पादन किसका है?
बिल्कुल आंसर कर लीजिएगा दोस्तों, शैवाल तल और भित्तियों का प्राथमिक उत्पादन सबसे ज़्यादा है। आंसर ए हो जाएगा, इज़ द करेक्ट आंसर. आपको बता दें कि वातावरण से तथा अन्य जैविक समुदाय से परस्पर संबंध होता है और इसे पारस्परिक संबंध को पारिस्थितिकी तंत्र भी कहते हैं। पारिस्थितिकी तंत्र शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम टॉन्सले ने किया था सन 1935 में। क्वेश्चन पूछा गया है इसलिए बता रहा हूँ यहाँ पे। क्वेश्चन नंबर चौंतीस पे चलते हैं। निम्नलिखित देशों में कौन सा पेट्रोलियम के भंडार समृद्ध नहीं है? नहीं बोल दिया जाएगा तो आप Morocco is the correct answer होगा यहाँ पे। दुनिया के कच्चे तेल का काला सोना भी कहा गया है और अनेक देशों की पूरी अर्थव्यवस्था को कच्चे तेल से पे ही टिकी हुई है। ओके, सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव पे। जनहित याचिकाओं का संवैधानिक आधार क्या है? जनहित याचिकाओं का संवैधानिक आधार न्यायिक विवर्धन है। याद रखेंगे दोस्तों, C is the correct answer. जनहित याचिका के अंतर्गत भारतीय कानून में सार्वजनिक हित की रक्षा के लिए मुकदमे प्रावधान है किया गया है और सामान्य अदालती याचिकाओं में से अलग इसमें से आवश्यक नहीं है कि पीड़ित पक्ष को यहाँ पे स्वयं अदालत भेजा जाए। तो आंसर सी कर लीजिएगा, इज़ द करेक्ट आंसर. सवाल नंबर छत्तीस पे चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा एक भारत के राष्ट्रपति और राज्यों के राज्यपाल के लिए सादृश्य नहीं है? बिल्कुल आंसर कर लीजिएगा दोस्तों, महाभियोग की प्रक्रिया, ठीक है, और राष्ट्रपति के लिए और राज्यपाल के लिए सदृश नहीं है महाभियोग की प्रक्रिया। याद रखेंगे राष्ट्रपति के द्वारा संविधान के प्रावधानों का उल्लंघन पर पद के लिए कर्तव्यों का निर्वहन करना उल्लंघन पर संसद के किसी भी सदन के द्वारा उस पर महाभियोग लगाया जा सकता है, यानी कि उनको हटाने की प्रावधान भी है। आर्टिकल सिक्सटी वन के तहत महाभियोग राष्ट्रपति पे लग सकता है, ये ध्यान रखेंगे। और राज्यपाल की नियुक्ति कौन करता है? तो राष्ट्रपति के द्वारा करता है। राष्ट्रपति के द्वारा पाँच की अवधि के लेकर यहाँ पे की जाती है, ठीक है। और राष्ट्रपति के जो प्रसाद प्रयत्न पर धारण करते हैं राज्यपाल, तो आर्टिकल 156 का उपयोग करके, ठीक है, 156। सवाल नंबर सैंतीस पे चलते हैं। जिन राज्यों में द्विसदनीय विधानमंडल हैं वहाँ विधान परिषद में मनोनीत सदस्यों का भाग कितना होना चाहिए? तो ये याद रखिएगा एक बटा छः होना चाहिए कुल सदस्यों को मनोनीत। याद रखेंगे जिन राज्यों में द्विसदनीय विधानमंडल है वहाँ विधान परिषद में कुल सदस्यों का एक बटे छः सदस्य मनोनीत होते हैं, ठीक है। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों थर्टी एट पे। निम्नलिखित में से कौन से कारक राज्यों पर केंद्र के बढ़ते हुए नियंत्रण में उत्तरदायी है? ये सारे क्वेश्चन आप लोगों को कराए जा चुके हैं, एक्सपेक्टेड हैं आपकी परीक्षाओं के लिए। तो मैं अपनी तरफ से तो ये सारी चीज़ें करा चुका हूँ और यही सारी चीज़ें देखिए अपडेट भी किया गया है नया बुक में। तो एक प्रैक्टिस के तौर पे इसको लगाइएगा आप लोग चैनल पे। रोज़ आप लोग को ये सेट दे दूंगा मैं, जब तक तबीयत ठीक नहीं होता है तब तक यहाँ से बेड से ही उठा के दूंगा ये सारी चीज़ें आप लोगों को, ठीक है। आंसर सी कर लीजिएगा दोस्तों यहाँ पे। जी हाँ, यानी कि राज्यों के शक्तिशाली नेतृत्व का अभाव, दृढ़ दलीय अनुशासन और केंद्र पर राज्यों का वित्तीय निर्भरता। तो आंसर एक दो तीन हो जाएगा, C is the correct answer. सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों यहाँ पे क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन पे, पंचायती राज व्यवस्था के अंतर्गत भारत में ग्राम शासन का एक दृष्टांत है। थर्टी नाइन का आंसर कर लेंगे यहाँ पे, it's a B is the correct answer. जी हाँ दोस्तों, स्थानीय स्वशासन और प्रतिनिधि मूलक शासक का। सवाल नंबर चलते हैं चालीस पे दोस्तों, भारत का नियंत्रक और महालेखा परीक्षक एक मित्र दर्शा दार्शनिक और पथ प्रदर्शक के रूप में कार्य करता है। तो बिल्कुल याद रखेंगे, जी हाँ, सार्वजनिक लेखा और समिति के लिए भारत का नियंत्रक और महालेखा परीक्षक एक मित्र और दार्शनिक की पथ प्रदर्शक के रूप में कार्य करता है। जी हाँ, सार्वजनिक लेखा समिति के लिए। सवाल नंबर फोर्टी वन, निम्नलिखित में से कौन सा बजट का सही अर्थ प्रकट करता है? तो आंसर कर लीजिएगा दोस्तों यहाँ पे, यह अनुमानित व्यय और राजस्व प्राप्ति के उपाय और साधनों का ब्यौरा देता है। C is your correct answer, note कर सकते हैं। सवाल नंबर चलते हैं फोर्टी टू पे, संवैधानिक शासन का अर्थ क्या है? बिल्कुल आंसर कर लीजिएगा दोस्तों, संवैधानिक शासन का अर्थ होता है यहाँ पे, जी हाँ नोट कर सकते हैं ये चारों, ऑल ऑफ एबव। जी हाँ दोस्तों याद रखेंगे, D is your correct answer. सवाल नंबर चलते हैं फोर्टी थ्री पे, लॉबिंग की कार्यशैली अपनाई जाती है। लॉबिंग, देखिए क्वेश्चन आपको बताया गया है कि लॉबिंग क्या है, तो लॉबिंग कार्यशैली जो है दबाव समूहों पर द्वारा अपनाई जाती है। अच्छा, ऐसे व्यक्तियों का समूह जिसमें कि हित समान होते हैं, ये किसी भी समूह यानी कि ग्रुप अपने हित के लिए बनाते हैं, शासन तंत्र विभिन्न प्रकार के दबाव बनाते हैं, जिसे हम लोग लॉबिंग कहते हैं। याद रखिएगा, C is the correct answer, note कर लेंगे। सवाल नंबर फोर्टी फोर पे चलते हैं, अध्यक्षात्मक प्रणाली का कार्य सिद्धांत क्या है? तो बिल्कुल आंसर कर लेंगे दोस्तों, शक्तियों का पृथक्करण, A is your correct answer. सवाल नंबर चलते हैं फोर्टी फाइव पे, भारतीय संविधान में इनमें से किसका सर्वाधिक ऋणी है? तो हमारा जो भारतीय संविधान है, भारतीय शासन अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस का ये सबसे ज़्यादा ऋणी है। तो सी उत्तर कर लीजिएगा, C is the correct answer. और ये स्टार मार्क लगा लीजिएगा क्वेश्चन पे, मैंने आपको पहले ही बताया था इस टॉपिक से क्वेश्चन एग्जाम में जरूर रहता है। भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस का संवैधानिक दस्तावेज भी प्रस्तुत करता है और जिसका भारतीय संविधान तैयार करने के लिए गहरा प्रभाव भी छोड़ता है। तो आंसर यहाँ पे सी कर लेंगे। सवाल नंबर फोर्टी सिक्स, भारतीय संदर्भ में लोकतांत्रिक समाजवाद के सिद्धांत का समर्थक कौन करता है? तो Pandit Jawaharlal Nehru is the right answer, note कर लीजिएगा। दोस्तों केपलर का द्वितीय नियम क्षेत्रीय वेग अचर रहता है, निम्नलिखित में से किस संरक्षण के नियम के तुल्य है? तो जल्दी से आंसर कर लेंगे मित्रों, यहाँ पे जो भी छात्र यहाँ पे आंसर कर रहे हैं, ठीक है। फोर्टी सेवन का आंसर कर लीजिएगा, it's a C is the correct answer, कोणीय संवेग का, C is the correct answer. जी हाँ, कोणीय संवेग।
सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर 48 पे। एक छोटा ठोस गोल्फ का गेंद श्यान द्रव्य के गिराया जाता है, यह अंततः एक समान वेग में चलता है, जो कि क्या कहलाता है? बिल्कुल ये सीमांत वेग कहलाता है, याद रखेंगे। सीमांत वेग दोस्तों याद रखेंगे कहलाता है, इज the right answer. सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों 49 पे। पृथ्वी का द्रव्यमान m तथा त्रिज्या r, अगर व्यक्ति भूमध्य रेखा पर भारहीन महसूस करे, इसके लिए पृथ्वी का एक दिन का कितना लंबा होना चाहिए? तो एक दिन का जो समय है वो कितना लंबा होना चाहिए ये पूछा गया है। तो याद रखिएगा इस फॉर्मूले पे इसको पुट आउट करेंगे two pi underscore R by G, इसमें हम लोग मान पुट करेंगे दोस्तों यहाँ पे और ये वैल्यू निकल कर आएगी, उतना ही यहाँ पे पृथ्वी का एक दिन तय होगा, ठीक है, जो कि सत्रह गुना बढ़ा दिया जाएगा, जो कि विषुवत रेखा पर अगर गुरुत्वीय त्वरण का मान शून्य हो जाए तो, और भारहीनता का अनुभव वहाँ पे होगा। तो ये एक अपडेट है यहाँ से, ध्यान में रखिएगा। सवाल नंबर चलते हैं फिफ्टी पे दोस्तों, याद रखेंगे होशोंग होश हाशोंग एट नामक एक नई विकसित हाइपरसोनिक मिसाइल का सफलतापूर्वक परीक्षण किस देश ने किया है? तो करंट अफेयर का क्वेश्चन ये भी है, यहाँ पे ध्यान में रखिएगा, D is the correct answer, Uttar Korea ने किया है। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर फिफ्टी वन पे। राइट लाइवलीहुड अवार्ड 2021 दिल्ली स्थित किस संस्था को दिया गया है? एग्जैक्टली याद रखिएगा life, L I F E, life. सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों 52 पे। शांति के क्षेत्र में 2021 के नोबेल पुरस्कार हेतु नामित मारिया रशा किस देश की है? बिल्कुल याद रखेंगे दोस्तों ये फिलीपींस की है, याद रखेंगे। सवाल नंबर 53, वर्ष 2021 हेतु शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार कितने वैज्ञानिकों को प्रदान किया गया है? बिल्कुल B is the correct answer, note कर सकते हैं यहाँ से। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों 54 पे। टी ट्वेंटी क्रिकेट विश्व कप 2021 टूर्नामेंट में सर्वाधिक रन किस बल्लेबाज ने बनाया है? तो बिल्कुल बाबर आजम का नाम यहाँ पे ले लीजिएगा, C is the correct answer. सवाल नंबर 55 पे चलते हैं। आवर्त सारणी में परमाणु क्रमांक 38 वाला तत्व उपस्थित होगा। तो आवर्त सारणी में परमाणु क्रमांक 38 वाला तत्व जो है दोस्तों, यह दूसरे समूह के ए है ना, दूसरा का ए जो वर्ग ग्रुप है तथा पांचवें आवर्त में ये उपस्थित होगा। तो आंसर क्या कर लेंगे, A is your correct answer. सवाल नंबर छप्पन पे चलते हैं। इस्पात को रक्त ताप में निम्न ताप पर गर्म करके धीरे धीरे ठंडा करने की प्रक्रम को क्या कहते हैं? आंसर नीचे कमेंट बॉक्स में आप भी कमेंट जरूर कर सकते हैं। अगर आपकी प्रैक्टिस अच्छी है तो यहाँ पे वीडियो को पूरा देखें और अपने आंसर कमेंट करें। बिल्कुल आंसर कर लीजिए दोस्तों, इसको हम लोग कहेंगे एनेलीकरण, ठीक है, एनेलिंग कहेंगे इसको। इस्पात को रक्त ताप में निम्न ताप पर गर्म करने का धीरे धीरे ठंडा करने का प्रक्रम को एनेलिंग कहते हैं। सवाल number 57, H two S two O seven, H two S two O seven, ठीक है, तो, के लिए औद्योगिक नाम क्या है?
इसको कहते हैं oleum. C is the correct answer. Note कर लीजिएगा दोस्तों, क्या कहते हैं? ओलियम। ये संरचनात्मक नाम जो है ये डाइसल्फ्यूरिक अम्ल या फिर पायरोसल्फ्यूरिक अम्ल भी इसको कहते हैं। ओके, याद रखेंगे। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों 58 पे, सूत्री विभाजन नहीं होता है। बिल्कुल नहीं होता है जीवाणुओं में, ठीक। बाकी हरे शैवाल में, कवकों में, उच्च वनस्पतियों में जरूर होता है। तो A is the correct answer, note करेंगे। असूत्री विभाजन क्या होता है? ठीक है, तो असूत्री विभाजन, देखिए कोशिका का विभाजन मुख्य तीन प्रकार होता है, असूत्री, सूत्री विभाजन और अर्धसूत्री विभाजन। ठीक है, तो असूत्री जो होता है ना, वो विभाजन पहले से आ, माता कोशिका का जो केंद्रक होता है सीधे दो भागों में बढ़ जाता है। सूत्री विभाजन में क्या होता है कि यह विभाजन कायिक कोशिकाओं में बटा हुआ रहता है, विभाजित रहता है। और अर्ध अर्धसूत्री तो यह विभाजन सिर्फ लिंगी जनन यानी कि सेक्सुअल रिप्रोडक्शन पे ही डिपेंड करता है। तो यहाँ से आंसर हम क्या कर लेंगे, D is the right, A is the correct answer. ठीक है, जीवाणुओं में। सवाल नंबर चलते हैं 59 पे, सीप मोती किस वर्ग में संबंधित है? बिल्कुल याद रखेंगे दोस्तों, A is your correct answer, Mollusca. सीप मोती मोलास्का वर्ग से संबंधित है। मोलास्का समुदाय जो है दोस्तों, जंतु अधिकांश समुद्री जो या फिर कुछ लवणीय जल या फिर कुछ नम भूमि में पाए जाते हैं। सवाल नंबर 60 दोस्तों आंसर कर लीजिएगा, कीट की पहचान अन्य जीवधारियों से उसके पास क्या होने की जा सकती है? तो कीट की जो पहचान है वो अन्य जीवधारियों से उसके पास तीन जोड़े टांग होने से की जा सकती है। ठीक है, याद रखिएगा, तीन जोड़े टांग से होने से की जा सकती है। कीट वर्ग जो है दोस्तों जंतु जगत का सबसे बड़ा ये वर्ग है, ये ध्यान रखेंगे। सवाल नंबर 61, एक बीज के अंकुरण के लिए निम्नलिखित में से कौन सी तीन परिस्थितियां सर्वाधिक महत्वपूर्ण हैं? बिल्कुल याद रखेंगे दोस्तों, it's a B is the correct answer. पानी, उचित तापमान और ऑक्सीजन का होना जरूरी है। सवाल नंबर 62, जीवों के द्विनाम पद्धति के दो घटक कौन हैं? आंसर कर लीजिए दोस्तों, वंश नाम और जाति विशेषण। B is the correct answer. दोस्तों आपको बता दें कि प्राणी वर्गीकरण जब भी होता है, ये पदानुक्रम उसका जो होता है वो वर्ग, गुण, कुल, वंश, प्रजाति से होता है। तो यहाँ पे आंसर याद रखिएगा, ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि जीवों के द्विनाम पद्धति के दो घटक हैं, वंश का नाम और जाति विशेषण, याद रखेंगे। सवाल नंबर चलते हैं 63 पे, पसीने का सबसे महत्वपूर्ण कार्य क्या है? पसीने का सबसे महत्वपूर्ण कार्य है शरीर के ताप का नियंत्रण करना। त्वचा की जितनी भी छोटी ट्यूबुलर संरचनाएं हैं उसको पसीने की ग्रंथियां कहते हैं और ये पसीने से उत्पन्न उत्पादित होती हैं। याद रखेंगे, पसीने के द्वारा तापमान को विनियमित करने का प्रक्रिया भी किया जाता है। इसको हम लोग क्या कहते हैं? तो थर्मो रेगुलेशन कहते हैं।
ठीक है, तो आंसर यहाँ पे हम लोग बी कर लीजिएगा, इज़ द करेक्ट आंसर. सवाल नंबर चलते हैं 64 पे। निम्नलिखित में से कौन से समूह में केवल चालक तंत्रिकाएं यानी कि नर्व्स, मोटर नर्व्स हैं? तो आंसर कर लीजिएगा दोस्तों यहाँ पे फेशियल, ग्लोसोफेरिंजियल और ट्राइजेमिनल। नोट कर सकते हैं दोस्तों यहाँ पे आंसर डी हो जाएगा, इज़ द करेक्ट आंसर. जी हाँ दोस्तों, नोट कर लेंगे 64 का आंसर क्या कर लेंगे, it's a sensory nerves, motor nerves और इंटर न्यूरॉन्स। ठीक है, इसको ध्यान में रखिएगा। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों 65 पे। जब वृक्क कार्य करना बंद कर देता है तो निम्न में से कौन सा पदार्थ जमा होता है? जब वृक्क कार्य करना बंद कर दे तो रक्त में नत्रजनित अपशिष्ट पदार्थ जमा होता है। वृक्क नाइट्रोजनी उत्सर्जित करता है पदार्थ और बाहर निकलने का कार्य भी करता है। तो ये ध्यान में रखिएगा दोस्तों। 65 का आंसर कर लीजिएगा, रक्त में नत्रजनित अपशिष्ट पदार्थ का जमा करता है। D is the right answer. सवाल नंबर 66 पे चलते हैं दोस्तों, आंसर कर लेंगे। क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प शरीर का सबसे बड़ा आंतरिक अंग है? तो बिल्कुल याद रखेंगे, जिगर शरीर का सबसे बड़ा आंतरिक अंग है, जिसका कि 1.6 किलोग्राम यानी कि लगभग साढ़े तीन पाउंड के औसत का आधार पर सबसे भारी अंग होता है। C is the correct answer, note कर लीजिएगा। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों यहाँ पे 67 पे। दोस्तों निम्नलिखित में से उस विटामिन की कमी से हुए विकार का चयन करें जिसमें कि मुंह, गले, पैर के निचले हिस्से और पैर के पंजों में लाल रंग के धब्बे उत्पन्न होते हैं। बिल्कुल pellagra is the right answer, note कर लीजिएगा दोस्तों। सवाल नंबर चलते हैं 68 पे। माल्थस सिद्धांत के मामले में यदि मजदूरी बढ़ती है तब इसका परिणाम होगा। इकोनॉमिक्स से क्वेश्चन है, माल्थस, माल्थस का सिद्धांत। जी हाँ दोस्तों, यदि मजदूरी बढ़ती है तब इसका परिणाम होगा कि जनसंख्या में वृद्धि हो रही है। तो A is the correct answer, note कर लीजिएगा। सवाल नंबर चलते हैं 69 पे। बौद्धिक संपत्ति का अधिकार व्यवस्था का प्रबंधन करता है। जी हाँ दोस्तों, डब्ल्यू टी ओ करता है इसका, ये ध्यान रखिएगा। वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन बौद्धिक संपत्ति का एक प्रकार का संपत्ति है जिसमें कि मानव जो है बुद्धि का अमूर्त सृजन करता है और सर्वाधिक पेटेंट और ट्रेडमार्क को मुख्य रूप से सम्मिलित भी करता है इसमें। तो B is the correct answer. सवाल नंबर 70, निम्नलिखित में से किस समिति ने भारत में राष्ट्रीय कृषि एवं ग्रामीण विकास बैंक की स्थापना की संस्तुति की है? तो एग्जैक्टली याद रखिएगा, शिवरामन समिति इज द करेक्ट आंसर. इसकी स्थापना समिति हुई थी दोस्तों। और राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास बैंक जो नाबार्ड है वो देश के कृषि और ग्रामीण विकास हेतु जितना भी फंडिंग है यानी कि वित्त है वो उपलब्ध कराने का कार्य करता है और शीर्ष स्थान पे अपना संख्या रखा है। अच्छा, नाबार्ड का मुख्यालय हेडक्वार्टर जो है ना वो मुंबई होता है, यह ध्यान रखिएगा। उन्नीस सौ बिरासी में इसको गठित किया गया था, ये भी आप ध्यान रखेंगे।
सवाल नंबर चलते हैं सेवेंटी वन पे। निम्नलिखित में से किस बाजार स्थिति के फर्म आपस में मूल्य निर्धारण और उत्पादन निर्णय में आत्मनिर्भर होती है? तो आंसर कर लीजिएगा दोस्तों, अल्पाधिकार इज द राइट आंसर. अल्पाधिकार बाजार स्थिति में फर्म आपस में मूल्य निर्धारण और उत्पादन में निर्णय में आत्मनिर्भर होती है। याद रखेंगे, क्वेश्चन एक्सपेक्टेड है, ये आ, आ भी सकता है एग्जाम में। सवाल नंबर चलते हैं सेवेंटी टू पे। वह मुद्रा जो कि बेहतर आय या फिर प्रतिकूल परिस्थितियों के कारण एक देश से दूसरे देश में शीघ्रता से प्रवाहित होती है, क्या कहलाती है? तो भाई देखिए, पैसे की बात हो रही है, वो करेंसी की बात हो रही है, जो कि या तो बेहतर मतलब यहाँ पे है ना, या तो बेहतर है ना, सबसे बेहतर आय या फिर प्रतिकूल परिस्थिति में एक कारण एक देश से दूसरे देश में इसको जल्द से जल्द मतलब शीघ्रता से प्रवाहित किया गया, जिसको हम लोग कहते हैं हॉट करेंसी। क्या कहते हैं इसको? गर्म मुद्रा। आंसर बी हो जाएगा। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों यहाँ पे, तो ठंडी मुद्रा क्या होती है? तो जिस करेंसी की अंतर्राष्ट्रीय मार्केट में है ना, अंतर्राष्ट्रीय बाजार में मांग कम हो और सरलता से उपलब्ध हो जाए, मतलब आसानी से मिल जाए, उसे हम लोग ठंडी मुद्रा कहते हैं, है ना, कोल्ड करेंसी। सवाल नंबर सेवेंटी थ्री, पगमार्क तकनीक का प्रयोग किया जाता है। पगमार्क है ना, पगमार्क टेक्नोलॉजी जो है इसका प्रयोग विभिन्न जीवों जंतुओं की जनसंख्या के आकलन करने के लिए करते हैं हम लोग। पगमार्क जो वह शब्द है जो कि बहुत से जानवरों के पैरों के निशान से ये लिया जाता है और उसको उस निशान को बोला जाता है उसको, ठीक है, ध्यान में रखिएगा। ठीक है, ये भी एक तरह का मार्का है, ये ध्यान में रखेंगे। तो विभिन्न वन जंतुओं और जनसंख्या के आकलन के लिए किया जाता है। C is the correct answer. सवाल नंबर सेवेंटी फोर, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो आंसर कर लीजिए दोस्तों, यहाँ पे कथन पे विचार करने के अनुसार यहाँ पे कौन सा कथन सही है बताना आपको। तो देखिए जो कथन है हमारा कि क्योटो उपसंधि जो है दो हज़ार पाँच में लागू की गई थी, बस यही एक कथन जो है हमारा सही है यहाँ पे। तो ऑप्शन नंबर जो सी है वो करेक्ट कर लीजिएगा। क्योटो प्रोटोकॉल एक अंतर्राष्ट्रीय संधि है दोस्तों, जो कि ग्लोबल वार्मिंग के द्वारा हो रहा है जलवायु परिवर्तन, उसको रोकने के लिए बनाया गया है। यह संधि में शामिल देशों का ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन पर कम रोक लगाना है। ग्यारह दिसंबर उन्नीस सौ संतानवे को इसका अपनाया गया क्योटो प्रोटोकॉल को। सोलह फरवरी दो हज़ार पाँच को इसको लागू कर दिया गया था, ठीक है। अभी वर्तमान में पूछा है कितना देश इसमें है, तो एक सौ बानवे देश इसमें सम्मिलित है। सवाल नंबर चलते हैं पचहत्तर पे दोस्तों, भारत में यूरो मानदंड किस वर्ष से लागू हुआ है? तो उन्नीस सौ निन्यानवे से, याद रखिएगा, A is the correct answer, एक जून उन्नीस सौ निन्यानवे से। यूरो में चार वायु प्रदूषक पदार्थों का carbon monoxide, hydrogen, nitrous oxide और धूल कण का समावेश किया जाता है। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों छिहत्तर पे, पृथ्वी आयोग, ठीक है, द अर्थ कमीशन एवं पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय, the ministry of earth science को बनाने की मंजूरी भारत सरकार ने किस वर्ष दी है?
तो बिल्कुल छिहत्तर का उत्तर करेंगे दोस्तों यहाँ पे 9 मई सन 2006 इज़ द करेक्ट आंसर. सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर 77 पे, आईएमडी यानी कि India meteorological department government of India की स्थापना किस वर्ष हुई है? 9 मई सन 2006। ठीक है, याद रखेंगे दोस्तों आंसर, सॉरी ये जो है 1875 में हुई है, ये ध्यान रखेंगे। और ये 1875 में हुई है, चूँकि देश में सभी मौसम संबंधी कार्यों का केंद्रीकरण प्राधिकरण के तहत किया गया है और लाया गया है। एच एफ ब्लैनफोर्ड को भारत सरकार के लिए मौसम संबंधी रिपोर्ट नियुक्त भी करने को कहा गया था। और अठारह सौ उनासी में कलकत्ता जो है इसका हेडक्वार्टर बनाया गया था दोस्तों, ठीक है, अठारह सौ उनासी में। तो A is the correct answer. सवाल नंबर 78, यदि एक संख्या और उसकी 50 प्रतिशत, एक संख्या और उसकी 50 प्रतिशत तथा उसकी 25 प्रतिशत का औसत 210 है तो वह संख्या ज्ञात कर ले। सिंपल सा सवाल है यहाँ पे, x plus x into fifty percent, ठीक, और प्लस में बोला गया है एक्स इंटू पच्चीस परसेंट का, ठीक, तो is equal to दो सौ दस निकालिएगा, कैलकुलेट कीजिएगा इसको, आंसर आपका आ जाएगा दोस्तों क्या, 360 एक्स का वैल्यू। तो C is the right answer. चलिए यहाँ से कुछ मैथमेटिक क्वेश्चन है, मैं इसको स्किप कर देता हूँ। ये क्वेश्चन आप लोगों को मिल जाएगा, आप लोग क्वेश्चन को सॉल्व कीजिएगा, इसका आंसर भी आप लोगों को दे दिया गया है, तो आप लोग वहाँ से इसको चेक करके बनाइएगा ज़रूर, ठीक है। चलिए अब मैं सीधे लिए चलता हूँ क्वेश्चन नंबर 83 पर चलता हूँ, जो कि क्वेश्चन है यहाँ पर, ठीक है। क्वेश्चन है दोस्तों कि सुधा कोऑपरेटिव की स्थापना किस आईएएस के अधिकारी ने की थी? तो बिल्कुल याद रखेंगे दोस्तों, रामचंद्र सिन्हा ने किया था। सुधा कोऑपरेटिव की स्थापना अठारह उन्नीस सौ तिरासी में किया गया था, ये भी ध्यान में रखिएगा, क्वेश्चन पूछ सकता है एग्जाम में, ठीक है। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों चौरासी पे, मैं जहाँ भी हूँ जगदीशपुर वहीं है, यह कथन किसका है? तो याद रखिएगा दोस्तों आंसर वीर कुंवर सिंह का है, जगदीशपुर से थे वो, अठारह सौ सत्तावन के बिहार के एक महान क्रांतिकारी, ठीक है, वीर कुंवर सिंह जी हाँ, भारत के प्रथम स्वतंत्रता संग्राम जो कि हीरो रहे, जगदीशपुर के रहे वीर कुंवर सिंह, ठीक है। सवाल नंबर 85 दोस्तों, वाईफाई सुविधा प्राप्त करने वाला छः हजारवां रेलवे स्टेशन, बिल्कुल 85 का आंसर कर लीजिएगा दोस्तों, हजारीबाग, झारखंड से रिलेटेड है हजारीबाग, और झारखंड की राजधानी रांची होती है, हेमंत सोरेन मुख्यमंत्री हैं। दोस्तों क्वेश्चन है यहाँ पर कि जापान अभ्यास जो है ये 2021 में किन दो देशों के बीच हुआ है? 86 का आंसर कर लीजिएगा दोस्तों यहाँ पे, जी हाँ, मंगोलिया और बेलारूस इसमें शामिल थे, याद रखेंगे। आंसर क्या कर लेंगे, बी और सी दोनों, तो D is the correct answer note कर सकते हैं। सवाल नंबर 87, निम्नलिखित में से कौन सा रेल लिंक भारत बांग्लादेश के बीच नहीं है?
नहीं बोल दिया गया है तो आंसर कर लीजिएगा दोस्तों, इनमें से कोई नहीं। D is the correct answer. ये सभी हैं, राधिकापुर से बिरोल, पेट्रोपोल से बेनापोल और हल्दीबाड़ी से चिल्हाटी, ये तीनों हैं, है ना। तो इनमें से आंसर कोई नहीं हो जाएगा कि नहीं है, ठीक है, नहीं बोला गया ना क्वेश्चन में। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों नाइन्टी सॉरी एटी एट पे। चरण तीन में सुन्नी बांध जल विद्युत परियोजना की क्षमता क्या होगी? तो बिल्कुल याद रखेंगे दोस्तों, 88 का आंसर कर लीजिएगा यहाँ पर। जी हाँ, it's a C is the correct answer, तीन सौ बिरासी मेगावाट। दोस्तों मेटावर्स क्या है? मेटावर्स क्या है? तो मेटावर्स जो है दोस्तों ये वर्चुअल स्पेस का एक सेट है, तो B is the correct answer. सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों 90 पे। दोस्तों चचनामा किस प्रदेश के इतिहास का वर्णन करने का ग्रंथ है? चचनामा दोस्तों याद रखेंगे, 90 का उत्तर कर लीजिएगा, it's a B, मध्य पूर्व पाषाण काल की। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों बानवे पे, आंसर कर लीजिएगा यहाँ पर, सॉरी चचनामा यहाँ पे बोला गया ना, किस प्रदेश के इतिहास का वर्णन करने वाला एक ग्रंथ है, तो याद रखिएगा बी सिंध की है, ठीक है। अच्छा, उल्लेखित प्रमाणों के अनुसार पशुपालन का प्रारंभ कहाँ हुआ था? तो 91 का आंसर कर लीजिएगा दोस्तों, यहाँ पे मध्य पाषाण और नौ पाषाण काल में हुआ था। ये क्वेश्चन आप लोगों को बता चुके हैं। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों यहाँ पे बानवे पे, हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन गठित की गई थी, बिल्कुल याद रखेंगे दोस्तों, it's a D, Sardar Bhagat Singh के द्वारा सन 1928 में, ये भी आप ध्यान रखिएगा। ओके, सवाल नंबर चलते हैं 93 पे, मेवाड़ के किस राजा को 1527 में खानवा के युद्ध में बराबर बाबर ने हराया था? बिल्कुल याद रखेंगे दोस्तों, राणा संगा को हराया था, ठीक है। खानवा के युद्ध में बाबर ने राणा संगा को हराया था। और दोस्तों इसको जिहाद का नारा भी दिया गया था और युद्ध में विजय के बाद गाजी की उपाधि भी धारण की थी बाबर ने। सवाल नंबर 94, बंगाल तथा बिहार में स्थायी बंदोबस्त लागू करने वाला श्रेय दिया जाता है। तो Lord Cornwallis is the correct answer, B is the right answer. सवाल नंबर 95, भारतीय रेल के दक्षिण मंडल में पहली बार लंबी दूरी किस दो मालगाड़ियों की सफलतापूर्वक परिचालन किया है? तो 95 का आंसर कर लीजिएगा दोस्तों, त्रिशूल और गरुड़। सवाल नंबर चलते हैं 96, सौर ऊर्जा का एक क्या नया स्रोत है? 96 का आंसर कर लीजिएगा दोस्तों, it's a B, नाभिकीय संलयन, जो कि सौर ऊर्जा का स्रोत होता है, ठीक है, याद रखेंगे। सवाल नंबर 97, धातु के एक खोखले ठोस अवशोषित गोले के पृष्ठ के केंद्र की ओर जाने पर विद्युत क्षेत्र क्या होगा? धातु के एक खोखले ठोस आवेशित आवेशित है गोले के पृष्ठ केंद्र की ओर जाने पर विद्युत का क्षेत्र सभी जगह शून्य होगा। D is the correct answer.
E tends to zero. ठीक है, सवाल नंबर चलते हैं 98 पर। लेज़र का मूल धार, मूल आधार क्या है? तो बिल्कुल याद रखेंगे, लेज़र का मूल आधार जो है वो प्रेरित उत्सर्जन होता है। ठीक है, लेज़र का फुल फॉर्म अक्सर एग्जाम में पूछता है, तो light amplification of stimulated emission of radiation लिख लीजिएगा। लेज़र का अक्सर फुल फॉर्म एग्जाम में पूछता है, L A S E R, light amplification by the stimulated emission of radiation. सवाल नंबर चलते हैं 99 पे। निम्नलिखित में से कौन सी गैस कृत्रिम श्वसन में प्रयोग की जाती है? तो आंसर कर लीजिएगा दोस्तों, इनमें सभी। ठीक है, ऑक्सीजन भी होता है, नाइट्रोजन और हीलियम भी होता है। सवाल नंबर चलते हैं हंड्रेड पे। C A O C L two का विरंजन क्षमता कारण क्या है? C A O C L two का विरंजन क्षमता का कारण है नवजात ऑक्सीजन। ब्लीचिंग पाउडर का उपयोग जो है दोस्तों जल को कीटनाशक बनाने में किया जाता है और कपड़ों में ड्राई क्लीनिंग का ब्लीचिंग पाउडर का उपयोग किया जाता है। विरंजक चूर्ण जो होता है दोस्तों उसका उपयोग जो है क्लोरोफॉर्म में भी हम लोग करते हैं। तो यहाँ से आंसर क्या कर लेंगे, नवजात ऑक्सीजन कहते हैं इसको, उसका कारण बनता है। तो यहाँ से आंसर आपके हो गए कंप्लीट हंड्रेड क्वेश्चन के। ये आंसर की आपको यहाँ पे मैंने दे दिया है इस पीडीएफ में भी। इस पीडीएफ को मैं टेलीग्राम पे शेयर कर दूंगा, तो टेलीग्राम आप लोग YT Education का अभी जाके ज्वाइन कीजिए। और ये प्रैक्टिस सेट मैं आप लोगों को कोशिश करूँगा कि घर बैठे ही करवा दूँ, क्योंकि YT Education का क्लास जो है ना, चार क्लास हुआ है वहाँ पे शाम को आठ बजे वाला जो होता है वो अपडेट आपको मैं देता रहूँगा टिल एग्ज़ाम तक, अगर तबीयत ठीक हो गई तो जल्दी। वैसे तो मैं यहाँ पे आपको अपडेट सारे इस बुक के भी करवा दूँगा। धन्यवाद, ऑल द बेस्ट, मिलेंगे अगले वीडियो में।